हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, इस video में हम डिस्कस करेंगे मल्टीप्लिकेशंस ऑफ algebraic एक्सप्रेशन। ठीक है, इसमें हम algebraic एक्सप्रेशन को मल्टीप्लाई कराएंगे दूसरे algebraic एक्सप्रेशन के साथ। तो इसके मैंने चार video पहले बना रखे हैं, हमारा पांचवा पार्ट है। इसमें हम डिस्कस करेंगे multiplication of binomial by trinomial, यानी कि एक binomial टर्म होगा, एक trinomial टर्म होगा और उनको आपस में मल्टीप्लाई कराएंगे। binomial मतलब होता है द्विपद और trinomial का मतलब होता है तीन पद, यानी कि एक दो पद को एक तीन पद से मल्टीप्लाई कराएंगे। तो चलो शुरू करते हैं। यहाँ पे कोई एग्जाम्पल लेते हैं, है ना। तो जैसे मान लो हमारे पास पहला जो एग्जाम्पल है वो हमने ले लिया two x plus three y multiply two x plus three y by seven x plus two x square plus four x cube. इसमें हमें मल्टीप्लाई कराना है। ठीक है, ये एक binomial है two x plus three y और ये एक trinomial है seven x plus two x square और प्लस फोर एक्स क्यूब। तो इसको हमें मल्टीप्लाई कराना है। चलो शुरू करते हैं सॉल्यूशन। अब देखो, सबसे पहले आपको करना क्या है, इस टर्म को ऐसे राइट करना है ब्रैकेट में two x plus three y, फिर यहाँ पर इंटू लगा करके इस टर्म को राइट करना है seven x plus two x square और प्लस फोर एक्स क्यूब। अब जब ये हमने राइट कर लिया तो अगला स्टेप हमारा क्या होगा, देखो सबसे पहले यहाँ से एक टर्म उठाएंगे और इनको सब में मल्टीप्लाई कराएंगे। तो यहाँ पर गलती ना हो जाए इसके लिए हम क्या करते हैं, एक स्टेप थोड़ा सा ज़्यादा कर लेते हैं। वो क्या है, आप सबसे पहले इसको राइट कर लीजिए टू एक्स और ये पूरा ब्रैकेट राइट कर लीजिए seven x plus two x square plus four x cube. इतना करने के बाद में अब ये वाला टर्म राइट कीजिए थ्री वाई, है ना। साइन क्या होगा, देखो जो इस नंबर के आगे साइन लगा होगा वही साइन, जैसे यहाँ पे प्लस साइन लगा है तो यहाँ पे प्लस साइन क्या लिखा है थ्री वाई। अब ये पूरा टर्म राइट कर लीजिए seven x plus two x square plus four x cube, इसको आप क्लोज कर लीजिए। ठीक है, इतना करने के बाद में मेन काम अब है। ठीक है, video को थोड़ा अंत तक देखिएगा ताकि आपको सही से इन्फॉर्मेशन समझ में आए। अब इस पूरे टर्म को इसमें मल्टीप्लाई करते जाना है। तो जैसे देखो टू का जब सेवन में मल्टीप्लाई कराएंगे तो plus into plus plus two seven जा fourteen, x into x x square. फिर जब इसका इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो plus into plus plus two two जा four, x into x x cube. फिर जब इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो प्लस इंटू प्लस प्लस हो जाएगा, फोर टू जा एट, X into x cube x raise to the power four, multiplication में पावर ऐड होता है। अब जब इसको इसमें मल्टीप्लाई कराएँगे, ठीक है, तब क्या होगा, देखो प्लस है तो साइन तो प्लस ही आने वाला है, plus into plus plus, three seven जा ट्वेंटी वन एक्स वाई, फिर plus into plus plus three two जा सिक्स एक्स स्क्वायर वाई, फिर plus into plus plus three four जा ट्वेल्व एक्स क्यूब वाई। आपने यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दिया होगा, हमने एक्स को पहले राइट किया है और वाई को बाद में राइट किया है। तो algebraic एक्सप्रेशन में एक रूल होता है कि आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में राइट करना होता है। तो जैसे एक्स पहले आता है और वाई बाद में आता है, तो ये इस क्वेश्चन का मल्टीप्लिकेशन होगा हमारा, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें कोई टर्म माइनस हो। So multiply seven x square minus four x y by two x plus three y square minus four x y. यहाँ पर, ठीक है, ये हमारा एक binomial टर्म है और ये हमारा एक trinomial है, ठीक है। तो चलो इनको मल्टीप्लाई कराते हैं। सॉल्यूशन, फिर से वापस से वही काम जो दिया है उसको पहले एज इट इज राइट कर लो, seven x square minus four x और into two x plus three y square minus four x y. अब जब इतना आपने राइट कर लिया तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको लीजिए, ये वाला टर्म, इसका साइन क्या है, प्लस है, सेवन एक्स स्क्वायर, प्लस हम पहले लिखते नहीं हैं, ठीक है, शुरुआत में हम प्लस नहीं लिखते हैं। फिर ये पूरा जो ब्रैकेट है ना, ये राइट कर दीजिए, two x plus three y square minus four x y. अब ये हो गया, यहाँ पे कौन सा साइन है, माइनस, इसको माइनस लगा के ये राइट कर लीजिए फोर एक्स, फिर से ये पूरा टर्म राइट कर लीजिए, two x plus three y square minus four x y. अब जब आपने इतना राइट कर लिया तो आपको क्या करना है, इसको इसके अंदर मल्टीप्लाई कराना है। तो जैसे ये सेवन पॉजिटिव है और ये टू पॉजिटिव है, तो plus multiply by plus become plus, seven two जा fourteen, x into x x raise to the power three. अब शुरुआत में हम प्लस लिखते नहीं है, ठीक है, मैं बार बार लिख के मिटा देता हूँ ताकि आपको ध्यान रहे। इसके बाद में ये जो सेवन एक्स स्क्वायर है इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वाई स्क्वायर में, तो सेवन थ्री जा कितना होगा, ट्वेंटी वन। अभी देखो प्लस यहाँ पर है, प्लस यहाँ पर है, तो प्लस आएगा। एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों अलग अलग हैं, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अब सेवन का फोर में मल्टीप्लाई कराएँगे, plus into minus minus, seven four जा twenty eight, x square into x x cube into y.
अब इधर पहुँचेंगे सेकंड पार्ट पे, तो यहाँ पर माइनस साइन है, क्या है, यहाँ पर माइनस साइन है, तो minus into plus minus four two जा eight, x into x x square, minus into plus minus four three जा twelve, x y square, minus into minus plus four four जा sixteen, x into x x square into y, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इसका जो मल्टीप्लिकेशन आया वो आया four x cube plus twenty one x square y square minus twenty eight x cube y minus eight x square minus twelve x y square plus sixteen x square y. तो आपने देखा कि मतलब इसको हम कैसे कितने आसान तरीके से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या करना होता है, आपको बार-बार प्रैक्टिस करनी है। मान लीजिए जो क्वेश्चन आपको आता है आप कर लेते हो, उसी को आप बार-बार प्रैक्टिस करो तो आपको समझ में आ जाएगा। आप इसको video को पॉज करके राइट डाउन कर लीजिए, फिर एक आधा एग्जाम्पल और देखते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने video को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लिया होगा। इस बार एक्स वाई को छोड़ करके कोई और टर्म लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि हमने यहाँ पर लिया multiply three m plus eleven n by three by two x square, नहीं एक्स नहीं लेते, एम लेते हैं, m square minus seven plus two n, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन है, इसमें हमें मल्टीप्लाई कराना है। क्या लिखा है यहाँ पर, multiply three m plus eleven n by three by two m square minus seven plus two n. तो ये हमारा binomial टर्म है और ये हमारा trinomial टर्म है। चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या आएगा। सबसे पहले आपको इसको ऐसे राइट कर लेना है, three m plus eleven n into three by two m square minus seven plus two n. तो वापस से यही काम पहले ये उठाना है। तो यहाँ पर देखो प्लस लिखा है तो प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है, थ्री एम। उसके बाद ये पूरा टर्म आप राइट कर दीजिए, three by two m square minus seven plus two n. उसके बाद में हम जब इस दूसरे पे आएँगे तो यहाँ पे प्लस साइन है, प्लस राइट कर दीजिए, एलेवन एन है उसको राइट कर दीजिए, फिर ये पूरा ब्रैकेट राइट कीजिए इधर वाला, three three by two m square minus seven plus two n और ब्रैकेट क्लोज। अब हमें क्या करना है कि इसको ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कराना है। तो जब ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कराएँगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पे प्लस साइन है, यहाँ पे प्लस साइन है, तो प्लस इंटू प्लस प्लस ही आएगा।
थ्री एम इंटू ये three by two m square, इतना राइट कर लिया हमने। फिर जब यहाँ पर आएँगे तो plus into minus minus three m into seven, जब यहाँ पर आएँगे तो plus into plus plus three two जा three into two n, sorry three m into two n. अभी तो हमारा ये एक पोर्शन हुआ यहाँ से यहाँ तक। अब जब इधर आएँगे तब क्या होगा, देखो प्लस इलेवन एन इंटू ये three by two m square plus into minus minus eleven n into seven plus into plus plus eleven n into two n. ठीक है, ये हो गया हमारा। इसमें एक लाइन और बढ़ जाएगा तो होगा क्या, देखो अब ये कटने वाला तो कुछ है नहीं, तो जब नहीं कटने वाला है तो ये थ्री इससे मल्टीप्लाई होगा, थ्री थ्री जा nine m into m square m raise to the power three, two को नीचे ऐसे टू ही राइट कर देंगे। फिर माइनस थ्री सेवन जा twenty one m plus three two जा सिक्स एम एन। फिर यहाँ पर आ जाएँगे, देखो इलेवन थ्री जा thirty three n into m square तो m square n by two, ये प्लस साइन है तो प्लस रहेगा। अब देखो अल्फ़ाबेट में एम पहले आता है, एन बाद में आता है। यहाँ पर जब आएँगे तो माइनस हो जाएगा, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन इंटू एन, यहाँ पर जब आएँगे तो प्लस है, इलेवन टू जा twenty two n into n n square. तो यहाँ पर आपने देखा कि इसका जो मल्टीप्लिकेशन है वो क्या आ गया, तो इसका हमारा आंसर ये होगा। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। और अगर आपको algebraic एक्सप्रेशन के मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं, या फिर यूट्यूब चैनल के अबाउट में जा कर के मुझे मेल कर सकते हैं, वहाँ पर मेरी मेल आईडी है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि video आप लोगों को कैसे लगा। साथ ही साथ ये हमारा पांचवा पार्ट है इस video का, ठीक है, सिक्स पार्ट अभी आने वाला है। तो video अगर पसंद आया तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।